हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग ठीक होंगे। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आपके दिसंबर 2024 एग्जाम के लिए जो आपके Exam Form है वो कब Release किए जाएंगे। तो जैसा कि आप जानते हैं कि IGNOU में दो सेशन में एग्जाम होते हैं, एक जून और एक दिसंबर। तो जून सेशन के लिए आपके जो Exam Form है वही आपके मार्च मंथ में Release कर दिए जाते हैं। मार्च के फर्स्ट और सेकंड वीक तक आपके Exam Form Release कर दिए जाते हैं। इसके बाद आपके दिसंबर सेशन के लिए Exam Form होते हैं। तो अभी आपके दिसंबर 2024 सेशन के लिए एग्जाम होने हैं। तो एग्जाम के लिए आपका Exam Form कब तक Release किया जाएगा? तो Exam Form आपका वही सितंबर के फर्स्ट या सेकंड वीक तक Release कर दिया जाएगा। वही हम बात करें तो 8 से 10 तारीख के बीच में आपका जो Exam Form है वो Release कर दिया जाएगा। जब आपका Exam Form आएगा तो यहाँ पर आपको रजिस्टर ऑनलाइन पे क्लिक करना है, यहाँ पर टर्म एंड एग्जाम पे क्लिक करना है। यहाँ पर आपका Exam Form आता है जब आपका Exam Form Release किया जाता है। जैसा कि लास्ट टाइम अगर हम बात करें तो आपके जो Exam Form है वही आपके मार्च के फर्स्ट वीक में Release कर दिए गए थे और इसके हिसाब से आपके अभी जो और इसी के हिसाब से आपके जो अभी दिसंबर सेशन के Exam Form है वो सितंबर के फर्स्ट वीक तक Release कर दिए जाएंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपके Exam Form कब Release किए जाएंगे। तो यहाँ पर ऐसे आपके Exam Form Release किए जाएंगे। कुछ इस प्रकार से आपका Exam Form होता है। यहाँ पर एग्जाम फीस भर के आपको Exam Form यहाँ पर हो जाएगा। Then आपका एग्जाम होगा दिसंबर मंथ में। तो यहाँ पर ये आपको Exam Form जब भी Release किया जाएगा यहाँ पर आपका अलर्ट वाले सेक्शन में या फिर यहाँ पर रजिस्टर ऑनलाइन पे क्लिक करना है, यहाँ पर टर्म एंड एग्जाम पे क्लिक करना है, आपका Exam Form आ जाएगा। Then Exam Form भरना कैसे, तो जब आपका Exam Form Release होगा उसके बाद एक प्रॉपर वीडियो आएगा जिसमें आपको बताया जाएगा कि Exam Form कैसे भरा जाएगा। Then आप वो वीडियो देख के Exam Form भर सकते हैं। तो आपका Exam Form Release होगा, आपका Exam Form दिसंबर 2024 exam के लिए वही सितंबर में Release होगा। अब स्टूडेंट्स का डाउट है कि कौन-कौन से स्टूडेंट्स Exam Form भर सकते हैं, तो मैंने आपको पहले से एक वीडियो बनाई हुई है जिसमें आपको बताया हुआ है कि जिनमें स्टूडेंट्स की बैक आई है, यानी कि अगर आप फेल हुए हैं जून 2024 एग्ज़ाम में, आपकी बैक आई है या आपने एग्ज़ाम स्किप किया है, तो वो सभी स्टूडेंट्स दिसंबर 2024 का एग्ज़ाम भर सकते हैं। बाकी जो भी स्टूडेंट्स जिन्होंने जनवरी 2024 सेशन में एडमिशन लिया था किसी भी प्रोग्राम में, तो वो सभी स्टूडेंट्स अभी दिसंबर 2024 सेशन का Exam Form भर सकते हैं। बाकी इससे पहले आपने कोई भी एग्ज़ाम स्किप किया हो तो वो सभी स्टूडेंट्स भी Exam Form भर सकते हैं, या फिर जिन भी स्टूडेंट्स ने जनवरी 2024 में अपना सेकेंड ईयर या थर्ड ईयर का, या फिर आपने नेक्स्ट सेमेस्टर का एडमिशन लिया था यानी री रजिस्ट्रेशन करवाया था, तो वो सभी स्टूडेंट्स भी अपना Exam Form भर सकते हैं। तो आपका Exam Form आप दिसंबर 2024 एग्ज़ाम के लिए Exam Form आप दिसंबर के फर्स्ट सेकंड वीक तक रिलीज़ किया जाएगा। देन आप अपना Exam Form भर के दिसंबर 2024 का एग्ज़ाम दे सकते हैं। एग्ज़ाम फ़ीस आपकी यहाँ पर, जैसा कि मैंने आपको Exam Form दिखाया कि एग्ज़ाम फ़ीस कितनी होती है, तो यहाँ पर जैसा कि आप देख रहे हैं कि दो सौ रुपये पर सब्जेक्ट आपकी एग्ज़ाम फ़ीस होती है। दो सौ रुपये पर सब्जेक्ट आपसे लिए जाते हैं थ्योरी, प्रैक्टिकल और लैब कोर्स के लिए। यहाँ पर जून एग्ज़ाम के लिए तो दो सौ रुपये पर सब्जेक्ट ही थे, दिसंबर के लिए भी दो सौ रुपये पर सब्जेक्ट होगा। बाकी दिसंबर में जब भी Exam Form Release होगा तो आपको पता चल जाएगा कि एग्ज़ाम फ़ीस कितनी होगी। अगर IGNOU ने ये जो प्राइस है वो इंक्रीज़ नहीं किए तो वो दो सौ रुपये पर सब्जेक्ट ही रहेगा। बाकी इससे ज़्यादा भी हो सकता है, नहीं तो इतना भी रह सकता है। दो सौ रुपये पर सब्जेक्ट फ़ीस पहले भी थी और जून में भी थी, इसके बाद दिसंबर में भी लगभग दो सौ रुपये पर सब्जेक्ट ही फ़ीस रहेगी। अगर आपके चार सब्जेक्ट हैं तो दो सौ के हिसाब से आठ सौ रुपये आपको देने होंगे, आठ सब्जेक्ट है तो सोलह सौ रुपये आपकी एग्ज़ाम फ़ीस लगेगी। यानी जितने भी सब्जेक्ट हैं उसके हिसाब से आपको एग्ज़ाम फ़ीस उतनी देनी होगी। तो ऐसे आपके Exam Form भरे जाएंगे। तो दोस्तों आई होप आपको वीडियो समझ आएगी। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।